ओम शांति। हमने देखा परम श्रद्धेय आदरणीय dadi janki जी को धरती पर चेतन रूप में, फरिश्ता स्वरूप में, विदेही जनक की अवस्था में और सारे सृष्टि परिवार की अति प्यारी माँ के रूप में, पालनहारिणी के रूप में। और हमने देखा उनका ज्ञान ज्ञानेश्वरी स्वरूप, ज्ञान की हर गहराई को तह तक पकड़ने वाली ऐसा विशेष रतन जिसको स्वयं भगवान ने अपने हाथों से गढ़ा था। लास्ट के उनके छः सात वर्ष बहुत समीपता का सौभाग्य मुझ आत्मा को प्राप्त हुआ। एक बार दिन के टाइम उनके पास बैठे थे, थोड़ी ज्ञान चर्चा की। दादी को इतना अधिक पसंद था ज्ञान मंथन करना जो बात मत पूछो। हमें ये बात तब ज़्यादा समझ आई जब शाम की क्लास में डायमंड हॉल में सबके बीच उन्होंने इस बात का वर्णन किया कि ये देखो मेरी सखी सामने बैठी है, आज मेरे पास आई इतनी अच्छी रूह रिहान की। जैसे कोई टेस्टी चीज़ खाने के बाद बार बार उसका स्वाद दोहराता है, ऐसे आदरणीय दादी जी को हमने देखा ज्ञान के मंथन को बार बार टेस्ट लेते हुए, औरों को टेस्ट देते हुए जो उनके संग में आया, ज्ञान मंथन और ज्ञान की गहराइयों में डूबना सीख गया। हमने देखा अनेकों बार दादी कैसे देह से न्यारे ऐसे हो जाते हैं जो सामने जाओ तो देह भान शर्म लगती है, ऐसी फीलिंग आती है। दादी गुलजार दादी से एक बार कह रहे थे, दादी हमको तो देह भान में आने में शर्म आती है। कितनी मीठी आत्मिक स्थिति की भाषा है दादी की। और हमने देखा दादी को प्यार का सागर, हर एक के छोटे छोटे जेस्चर्स को भी रिगार्ड देने वाली, हमारी छोटी छोटी भोली भोली कामनाओं को भी महत्व देने वाली। कभी हम ज़रा सा पेन लेकर के गए तो कहा अभी कुछ लिख के देती हूँ, थोड़ी सी टोली लेकर गए तो किसने बनाई है लाओ मुझे खिलाओ, कोई थोड़ा सा माता ने कोई ज़री सी चीज़ भेजी है तो लाओ मेरे को ओढ़ाओ और मेरी फोटो खींच के माता को भेजो। जैसे भक्त वत्सल होते हैं।
उनको चीज़ पदार्थ नहीं, लेकिन भावनाओं का अत्यधिक महत्व था। बहुत जल्दी दिल के भाव कैच कर लेती थी और कितनी बड़ी आयु तक भी हर बात में जिम्मेवार होके सहयोगी बनने को तैयार। कोई कार्य की बात हम कर रहे थे दादी से, ऐसे सेंटर पर ये करे वो व्यवस्था वगैरह, दादी कहती अभी बुलाओ सारे ग्रुप को, बात करती हूँ। क्या उनकी आयु थी, क्या उनकी व्यस्तता थी, लेकिन सेवा के लिए लालायित होना क्या होता है, सेवा को रेलिश करना क्या होता है, उस सेवा सब्जेक्ट पर उन्होंने अपना आराम कुर्बान कर दिया, अपनी थकान, अपनी भूख, अपनी प्यास, लालायित रहती थी। एक बार दादी की तबीयत बहुत खराब थी, सब नहीं मिल रहे थे, हम गए। अच्छा ये बताओ तुम्हारे साथ कितने और आए हैं? मैं कहा दादी चालीस और है। कहते अच्छा शाम को भले लाओ मिलाने के लिए। बहन ने सुना, दादी नहीं आपकी तबीयत अच्छी नहीं है, आप नहीं मिलेंगे। नहीं नहीं सिर्फ चालीस ही है, मैं मिलूंगी शाम को। लालायित होना क्या होता है, एक जिगरी भाव कितना पहुंचता था सबको कि दादी कितने प्रेम से सारे बाबा के बच्चों को नरिश करती हैं और वो भावनाएं परिवार के अंदर सींची गई। आज भी जो शक्ति स्तंभ बना है वो दादी की शिक्षाएं, धारणाएं चारों ओर फैला रहा है। वहाँ जाकर वो करंट, वो ऊर्जा महसूस होती है जो दादी ने तप करके कमाई है। इतनी ऊंची उपलब्धियों की धनी, जिनको सर्टिफिकेट मिला lady with the most stable mind in the world, 140 देशों में बाबा के नाम का झंडा फहराने वाली दादी लिख गई कि मेरी इच्छा है जब मैं शरीर छोड़ूं तो एक पैनी भी फूल हार पे खर्च न होवे। और ड्रामा का ऐसा ही सीन घूम गया। इतनी त्यागी, इतनी वैरागी, अपना सर्वस्व विश्व कल्याण प्रति दे गई। आज उनकी महानताओं के आगे हम नतमस्तक भी होते हैं, दृढ़ प्रतिज्ञ भी होते हैं कि ये दादी माँ, आपके पद चिन्हों पर चलने का हम भी पूरा जोर लगाएंगे। आप उस जनक की बेटी विदेही जनक बनी, हम भी पूरा पुरुषार्थ करेंगे कि देह से न्यारी अवस्था पर चलकर हम आपको भी संतुष्ट कर पाएं। ओम शांति।